नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपका होच शेफ धीरज आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फूर स्टोरिज के बारे में मैं आपके साथ तो डॉम्स इसकस करने वाला हूँ फीफो और लीफो कई सारे बच्चों के कोश्चन्स आ रहे थे कि फीफो वाले नहीं समझारे तो प्लीज कमेंट कर जीजएगा जब एक ही एक ही कमेंट छे साथ बार आ जाएगा तो मुझे लगेगा कि इस वीडियो पर टॉपिक जरूरी है तो मैं वीडियो जरूर बना दूँगा तो चलिए तो इसके उपर कम से कम छे साथ बच्चों ने मैंने फस्त wisely किश्च फिफो या फस्त न फस्त आउट आप देखेंगे कि आपके श्रूर्स में लगा रहता है कामचे आपके किचन में लगा रहता है जिस मेंकि बोल जी जाता檜 कि फस्त न फस्त प्रॉब हम स्टल से लेके आ रहे हो जो पहले आया उसे पहले इस्तमाल करना है किसी भी प्रकार का समान हो, दाल हो, चामल हो, चीनी हो, सबजी हो, ग्रॉसरी के आइटम हो, यह ग्रॉसरी के आइटम ही थे, नॉनवेज हो, यह दूध हो, डेरी हो, पनीर हो, तो जो पहले आया है, उसको पहले ही इस्तमाल करना है, तो हो गया एक यह पॉइंट, यह एक पह पहले आये था उसको पहले इस्तमान नहीं करने आए तो यहां पे आप लोग confused हो जाते हो तो लीफो का मतलब है last in first out जो समान बाद में आया है उसे पहले इस्तमान करना है क्यों करना है आपको मैं वो भी बताऊंगा यहां पे अगर इस पूरे process को समझने की कोशिश करें हमारे जब भी हम लोग store से समान लेके आते हैं आप लोग एक registration लिखते हो आपके chef उसको approve करते हैं और आप किसी एक particular store में जाके वो समान store वाले को दिखाते हो और वो आपको समान issue कर देता है अब यहां पे सिर्फ हम लोग food की बाते कर रहे हैं तो मैं यहां पे दोपर करके store बता रहा हूँ एक है हमारा grocery store दूसरा होता है हमारा perishable store grocery store के अंदर आपके सारे मसाले आगे दाल चावल चीनी हो गया आपका अनाज हो गया नमक हो गया यह सारी के सारे dry items को बोल सकते हैं वो सारे आ जाते हैं अब यहां पे आप जाके store वाले को परची देते हो अगर आपका बड़ा hotel है तो आप directly खुदी एक परची देते हो सारे का सारा समान आपके पास आ जाता है उसके बाद आप ले जाके क्या करते हो आप अपने self में या आप लोगों का जो kitchen का store होता है वहां पे आप रख देते हो अब आप देखेंगे जो भी आप मसाले दाल चामल चीनी यह सारे की सार लेके आएं इनके पीछे एक expiry date लिखी होती है इसका मतलब होता है कि जो expiry date लिखी पड़ी है आपको उस date से पहले इस समान को पूरा use कर लेना होता है अब एक सिनारियो तो यह हो जाता है दूसरा सिनारियो क्या होता है जो perishable item होते है perishable item में आपकी सबजी हो गई dairy product हो ग lagging नहीं होती कि इसको तीन दिन इसमाल करना चारत इसमाल करना है क्योंकि अगर सही है तो आप हफ्ते बार भी बात भी इसमाल करेंगे तो क्या problem है तो simply आप इसको लेके store वाले को यह सारी रिक्वेशिशन देते हैं अलग-अलग segregate करके आपको वह समान देता है उसके आप लग देते हो अब यहां पर जब आप अपने store के अंदर लग देते हो जो भी आपकी दूद दही पली रहे उनके पीछे एक expiry date लिखी होती है सब जो के पीछे expiry date नहीं रहती है इसके बाद अगर आपके पास frozen corn piece यह आ रही है भी आप जाके frozen में रख देते हो ice cream सारी लिखी है वह फ्रोजन में रख देते हो जिसके पीछे expiry date लिखी रहती है इसके बाद आपके नॉन्वेज के item आते हैं नॉन्वेज में आपके दुटरीके साथ सकते हैं frozen भी आ सकता है फ्रेश भी आ सकता है, फ्रोजन आता है तो उसके पीछे एक एक स्पाइरी डेट लिखी रहती है, पर अगर कोई फ्रेश अला रहा है तो वहाँ कोई भी उसके पीछे एक स्पाइरी डेट नहीं रिखी होती है, वो आपको अपनी काबलियत पे या सूंग के कैसे भी समझ के पता लगाना होता है कि यह ठीक है घलत है, जब यह प्रक्रिय आपकी हो जाती है, तो सारा समान आपके एक पर्टिकुलर स्टोर में चला जाता है, अब यहाँ पर आती है हमारी लीफो और फीफो की बात है, इसमें जो भी आपके आइटम है, जिनके उपर एकस्पारी ले जाते हैं, आपके पास कुछ बैक अप पड़ा रहता है, मैं यहाँ ग्रॉसरी पर आ रहा हूँ जिर्फ अभी, तो आपको एक जो स्टोर वाला एक और मसाला जे नमक का पैकेट ले देता है, जिसका की एकस्पारी डेट जनवरी में थी, अब इसकी एकस्पारी डेट में होना है, वो खराब हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे लीफो का इसमाल करना पड़ेगा, दूसरे सिनेरियो में अगर आप सबजी लाए हो, तो सबजी का कोई फरक महीं पड़ता है, आप पहले इसमाल कीजिए, कभी भी इसमाल कीजिए, पर अगर जब आप उसको काट देते हो, काटने के बाद वो एक तरीके से उसका मीजा प्लस कर देते तो, वहाँ पे आपको यही ध्यान रखना है, कि आपको उसको विदिन जो भी आपकी स्पेसिफिक टाइम या गाइड टाइन, जो भी आपके रेस्टरंट होटल ने, आपरेशन सेट करी हैं, उसको इसके बाद अगर मैं बोलता हूँ, आप डेरी प्रोड़क के लिए के आरे हो बहुत सारा, आप दूद लाते हो सोंबार को और वो बुद्वार को खतम होना है, मैं 48 गंटे का यहां पर तीन दिन का टाइम ले रहा हूँ, पर अचानक से सोंबार के बाद आपके मंगल बार की सप्लाई आती है, और जो की दूसरे दिन आई है, और उस पे जो एकस्पाइरी डेट लिखी होती है, वो दूद कहीं से पुराना आया होता है, या आपको मजबूरी में दे दिया जाता है, कि आपको नेक्स दे नहीं मिलने वाला है, कहीं पे दंगे भसात हो जाता है, आपको पहले इसमाल करना पड़ता है, जबकि रूल के हिसाब से आपको संडे का दूद पहले इसमाल करना था, यहाँ पर आपकी मजबूरी बन जाती है, कि आप पहले इसमाल करें, नहीं तो वो इसकी जो एकस्पाइरी डेट है, वो खत्म हो जाएगी, तो इस सिनेरिव म में भी हम लोग दुबार से लीफो इस्तमाल करते हैं जिसको कि हम लोग बोलते हैं लास्ट इन फर्स्ट आउट तो यहां पे स्टोर में यही होता है कभी आपके पास इतना सारा एक्सस समान आ कभी गलती से आता है कभी जान बूच के आता है बहुत सारी चीजी होती है चोरी चकारी होती है दुनिया भर की चीजी होती है तो उन सब चीजों से बचने के लिए या आप उन चक्र में मत रहिएगा फालतों के चीजें कुछ नहीं होता है मैंने भी कई लोगों को नोकरी से निकलते वे देखा है इस चक्तर में तो उन चीजों में नहीं रहना है तो वापिस टॉपिक पर आएंगे तो जो भी समान आपको खराब हो रहा है और खराब करने के लिए आप जो भी प्रक्रिय आपना रहे हैं उसको आप एक तरीके से लीफो बोल सकते हैं फीफो भी इस्त वीडियो में तब तक के लिए जए हिंदा